सूर्य के परिवार में पृथ्वी। सूर्य के कितने ग्रह हैं? आठ ग्रह हैं। बुध, शुक्र, पृथ्वी, मंगल, बृहस्पति, शनि, अरुण और वरुण। उसके बाद ऐसे कौन से ग्रह हैं जिनके अपने उपग्रह नहीं हैं? बुध और शुक्र ग्रह ऐसे हैं। सौर परिवार किससे मिलकर बना होता है? सूर्य और जो सूरज के चारों तरफ चक्कर लगाते हैं ग्रह उनसे, और जो ग्रहों के चारों तरफ चक्कर लगाते हैं उपग्रह उनसे। पृथ्वी की ऊपरी सतह कितने किलोमीटर गहराई तक ठंडी है? साठ किलोमीटर तक। पृथ्वी के गोले के बीच में सबसे गहराई में सबसे गर्म भाग है, वह गर्म भाग किससे मिलकर बना है? लोहे और निकल जैसी धातुओं से। पृथ्वी के अंदर की गर्मी को पृथ्वी के द्वारा बाहर आने से कैसे रोका जाता है? जो पृथ्वी की ऊपरी सतह होती है तथा आंतरिक भाग के बीच चट्टानों की एक परत होती है। ये परत कहीं पर ठोस होती है और कहीं पर पिघली हुई होती है, और इसी तरह से किसी मोटे कंबल की तरह यह भाग अंदर की गर्मी को बाहर आने से रोकता है। फिर है कि जो आकाशीय पिंडों, सूर्य, चांद, तारों, ग्रहों की खोजबीन करने वाले को क्या कहते हैं? उन्हें कहते हैं खगोल वैज्ञानिक। भूमि के भीतरी भागों में छिपी हुई चीज़ों की खोजबीन करने वालों को क्या कहते हैं? भूगर्भ वैज्ञानिक। पृथ्वी से सूर्य की दूरी कितनी है? 14.88 किलोमीटर। पृथ्वी सूर्य से कौन से स्थान पर है? थर्ड पोजीशन पर। चंद्रमा पर पहुंचने वाले सबसे पहले व्यक्ति का नाम है नील आर्मस्ट्रॉन्ग, जो कि गया था 20 जुलाई उन्नीस सौ उनहत्तर को। फिर है ग्रहों का वह बल जो प्रत्येक वस्तु को अपनी ओर खींचता है उसको बोलते हैं गुरुत्वाकर्षण बल और ग्रेविटेशनल फोर्स। पृथ्वी के जो एक बटे तीन भाग पर तो जमीन है और दो बटे तीन भाग पर पानी है। तो कौन सा ग्रह है जो सूर्य से सबसे अधिक दूर है? वो है वरुण। और कौन सा ग्रह है जो सूर्य के सर्वाधिक पास है? वो है बुध। ऐसा कौन सा ग्रह है जो सबसे पहले सूर्य का चक्कर लगाता है? वो है बुध। ये अट्ठाईस अट्ठासी दिनों में सूरज का चक्कर लगाता है और पृथ्वी लगाती है तीन सौ पैंसठ दिन में। उसके बाद है ऐसा कौन सा ग्रह है जो सूर्य को सबसे देर में चक्कर लगाता है? वो है वरुण। ये लगाता है एक सौ पैंसठ वर्ष में। उपग्रह किसे कहते हैं? कि जो ग्रह होते हैं उन्हीं से टूटे हुए पिंडों, मतलब उन्हीं से जो पिंड टूटकर गिर जाते हैं और उन्हीं के ही चारों तरफ जो चक्कर लगाने लगते हैं उन्हें उपग्रह कहते हैं। और उपग्रह का अपना प्रकाश नहीं होता, ये सूरज से प्रकाश लेकर प्रकाशित होते हैं।
सूरज को पृथ्वी तक पहुंचने, सूरज की जो रोशनी है यानी कि जो उसका प्रकाश है उसको पृथ्वी तक पहुंचने में कितना समय लगता है? उसे लगता है आठ मिनट। सौरमंडल का सबसे बड़ा ग्रह बृहस्पति और सबसे छोटा ग्रह है बुध। पृथ्वी अपनी धुरी पर किस दिशा में घूमती है? पश्चिम से पूर्व। नेक्स्ट, जितने भी जो ग्रह हैं उनके उपग्रह होते हैं तो और प्रत्येक ग्रह के उपग्रहों की संख्या अलग अलग हो सकती है। जैसे मंगल है उसके दो उपग्रह हैं, बृहस्पति के चौंसठ उपग्रह हैं, शनि के इकसठ, अरुण के सत्ताईस, वरुण के तेरह और पृथ्वी का एक। और ऐसे दो ग्रह और भी हैं जिनके कोई उपग्रह नहीं होते, वो है शुक्र और बुध। ये चंद्रमा पृथ्वी का चक्कर लगाने में कितना समय लगाता है? ये लगाता है सत्ताईस दिन सात घंटे तैंतालीस मिनट और ग्यारह पॉइंट फोर सेवन सेकेंड। फिर पृथ्वी अपनी कक्षा पर घूमते समय अपने अक्ष को सदैव ध्रुव तारा की ओर रखती है। ठीक है, ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि पृथ्वी जब अपनी कक्षा पर घूमती है तो उसका जो अक्ष है वो किस डायरेक्शन की तरफ होता है। सबसे चमकीला ग्रह कौन सा है? शुक्र, जिसे वीनस भी कहते हैं। किस ग्रह को भोर का तारा यानी कि मॉर्निंग स्टार और इवनिंग स्टार भी कहते हैं? वीनस को। ठीक है, पृथ्वी की बहन किस ग्रह को कहा जाता है? शुक्र को कहा जाता है, क्योंकि इसका जो आकार और द्रव्यमान है पृथ्वी से कम है। नेक्स्ट, पृथ्वी शुक्र व मंगल के मध्य स्थित ग्रह है। जो पृथ्वी की पोजीशन है वो शुक्र और मंगल के मतलब बीच में होती है। कौन से ग्रह को लाल ग्रह के नाम से भी जाना जाता है? मंगल ग्रह को। मंगल ग्रह के उपग्रहों की संख्या कितनी है? दो है, जिनका नाम है फोबस और डिमोस। फोबस और डिमोस। मंगल ग्रह का जो सबसे ऊंचा पर्वत है उसका नाम है निक्स ओलंपिया। पृथ्वी के समान ऋतु परिवर्तन किस ग्रह में होता है? वो है मंगल। ठीक है, बृहस्पति के कितने उपग्रह हैं? इसके तिरसठ उपग्रह हैं, जिनमें से गैनीमेड सबसे बड़ा उपग्रह है और जो इसके अन्य उपग्रह हैं उनके नाम है आयो यूरोपा, कैलिस्टो, अल्मथिया आदि। सौरमंडल का जो दूसरा बड़ा ग्रह है उसका नाम है शनि, जिसे सैटर्न भी बोलते हैं। शनि ग्रह की सबसे बड़ी विशेषता ये होती है कि इसके चारों तरफ वलय यानी कि रिंग लाइक जो स्ट्रक्चर्स होती हैं वो इसके चारों तरफ घूमती रहती हैं, जिसे चतुर्दिक वलय भी बोलते हैं। शनि के उपग्रहों की संख्या है इकसठ, जिसमें जो शनि का सबसे बड़ा उपग्रह है वो है टिटॉन। इसके अन्य उपग्रह हैं Mimas, Encelado, Tethys, Dione, Rhea, Hyperion, Iapetus, Phoebe.
ठीक है, तो अरुण ग्रह की यानी यूरेनस जो प्लेनेट है उसकी खोज किसने की थी? वो की थी सर विलियम हार्शल ने। जो यूरेनस एकमात्र ऐसा ग्रह है जो एक ध्रुव को एक ध्रुव से दूसरे ध्रुव तक अपनी प्रदक्षिणा कक्ष में सूर्य के सामने रहता है। इसके बाद अरुण के पांच चतुर्दिक वलय हैं जिनके नाम है alpha, beta, gamma, delta, epsilon. उसके बाद अरुण के 27 उपग्रह हैं जिनका नाम है, जिनमें से एरियल, एम्ब्रियल, टिटेनिया, ओबेशोन, मिराडा आदि। आठवें ग्रह का क्या नाम है? वरुण, जिसे नेपच्यून भी बोलते हैं। वरुण के उपग्रहों की संख्या है तेरह। वरुण का पहला उपग्रह है ट्राइटन। वरुण का दूसरा उपग्रह है मेरिड। वरुण जो ग्रह है वो प्रतिकूल दिशा में घूमता है। वरुण ग्रह प्रतिकूल दिशा में घूमता है। चार वेस्टा, चार वेस्टा यानी कि फोर वेस्टा एकमात्र शुद्ध ग्रह है जिसे आंखों से देखा जा सकता है। ठीक है, पहले नौ ग्रहों की संख्या नौ, नौ थी पहले, लेकिन बाद में एक ग्रह को निकाल दिया गया इस कैटेगरी से, उसका नाम था प्लूटो।